दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पे। यहाँ पे आप देख सकते हो schneider का एक timer लगा हुआ है और इसके बाजू में ही एक कॉन्टेक्टर लगा हुआ है, क्योंकि जब हमारे इस timer पे timer का जो एम्पियर होता है उससे ज़्यादा कभी करंट यूज करना होता है तो वहाँ पे हम कॉन्टेक्टर का यूज करते हैं, जिससे कि timer से कॉन्टेक्टर ऑन हो जाता है और उसके बाद से जो पावर सप्लाई है जो रुकी होती है कॉन्टेक्टर में आउटपुट में इनपुट से, वो हमारे timer से पास होती है। तो आज हम इसका वायरिंग और इसका जो कनेक्शन है कैसे करते हैं वो बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो देखिए पूरा, आपको समझ में आएगा।
तो यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हो schneider का जो timer लगा हुआ है हमारे इस पैनल में और इसकी क्या-क्या सेटिंगें हैं देख सकते हो। नीचे में एक स्विच दिया है, ऊपर में एक स्विच दिया हुआ है, बीच में एक स्विच दिया हुआ है। पूरा हर एक स्विच के बारे में बताने वाला हूँ। बहुत ही बेहतरीन वीडियो है, अगर पूरा आप देखते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो स्विचें लगे हुए हैं इनका हर एक स्विच का अलग-अलग काम है। तो आपको बहुत ही ध्यान से ये वीडियो देखना है अगर इसके timer के बारे में जानना है तो। बहुत ही बेहतरीन वीडियो है, पूरा लास्ट तक देखिए। एक एक चीज़ को मैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताने वाला हूँ, जिससे आपको ये timer जो है सेटिंग आप इसको ईजिली कर सकते हो।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एरो लगा रखा है और यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है। तो आप देख सकते हो इसमें तीन पॉइंट बने हुए हैं, बीच में घड़ी का है निशान है, राइट साइड में जीरो लिख जीरो है और लेफ्ट साइड में एक नंबर है। तो ये तीनों पॉइंट का अलग-अलग काम है। अगर आपने जो घड़ी का निशान है वहाँ पे इस स्विच को रखते हैं तो जो आप टाइम सेट करके रखेंगे ये timer के ऊपर काम करेगा। और अगर आप ये जीरो के साइड में रखते हैं तो उस समय आपका लाइट जो है वो बिल्कुल बंद हो जाएगा, क्योंकि जो जीरो का निशान होता है उस पर अगर आपने इस स्विच को रख दिया तो जो आपका लाइट है वो पूरी तरह से ऑफ हो जाएगा। ये सिर्फ वर्किंग टाइम के लिए है, जैसे कि आपने कुछ timer को सेटिंग किया और उसके बाद से, क्योंकि अगर आप चालू लाइन में इसको काम करते हैं, timer को सेट करते हैं तो क्या होगा, बार-बार timer ऑन होगा ऑफ होगा। तो इसके लिए कभी भी आप अगर timer को सेट करते हैं, टाइम को सेट करते हैं यानी चेंज करते हैं, तो आपको timer को जीरो पे रख के ही करना है। तो इसके लिए ये तीनों ऑप्शन दे रखा है, देख सकते हैं आप। बीच में जो घड़ी का निशान बना है उस पर आपको timer जब सेट हो जाए फिर आपको उस पर रख देना है, जिससे हमारा timer एक्टिवेट हो जाए और हमारा timer रनिंग होने लगे। और आगे मैं भी आपको बताने वाला हूँ कि timer को कैसे सेट किया जाता है, तो पूरा वीडियो देख के जाइए, आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे जो एक नंबर लिखा हुआ है इसमें क्या होता है कि जो हमारा लाइट है वो कंटिन्यू ऑन रहता है फ्रेंड। अगर आपको मैनुअली चेक करना है कि जो हमारा लाइट है वो वर्क कर रहा है कि नहीं, तो आपको एक नंबर में एक नंबर में रखते ही आपका जो लाइट है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाए, क्योंकि ये जो एक नंबर है ये मैनुअली कॉन्टेक्टर है कि जैसे ही आप एक नंबर में करेंगे आपका कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा, यानी timer जो है वो आउटपुट दे देगा और आपका जो कॉन्टेक्टर है वो पकड़ लेगा और आपकी जो लाइटें हैं वो चल जाएगी। तो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ इसकी दो तीन सेटिंगें और हैं, तो पूरा वीडियो देखिए, आपको अच्छे से समझ में आएगा। दोस्तों जो यहाँ पे आप देख रहे हो ये सर्कल, ये भी एक सेटिंग है और इस सेटिंग के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने अगर बाकी की सेटिंगें कर ली और इस सेटिंग को ऑन करना भूल गए तो आपका timer बेकार हो जाएगा, कुछ फ़ायदा नहीं होगा, आपका timer वर्क नहीं करेगा और जो आपने टाइम सेट किया है बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। तो इस चीज़ के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे के दो पिन बने हुए हैं, वहाँ पे एक लिखा हुआ है और ऊपर में साइड में दो डॉट्स बने हुए हैं, वहाँ पे ज़ीरो लिखा हुआ है। तो इसका मतलब क्या होता है, ये बहुत ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड इसका मतलब ये होता है कि जो हमारे ये ब्लू कलर के तीथ दिख रहे हैं, अगर वो अंदर साइड में है तो वो एक नंबर होते हैं और जो बाहर साइड में है वो ज़ीरो होते हैं। और यहाँ पे जो ऊपर में जो स्विच दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो उसमें भी ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ऐसा लिखा हुआ है। तो इसको आप हाथ से और जिस साइड में एरो बना हुआ है उस साइड में आपको रोटेट करना है। इसका मतलब ये होता है कि जो अगर आपने अगर ज़ीरो पे सेट करके रखा है, यानी अगर आप इसको जो जो स्विच है अगर आपने इसको ज़ीरो पे किया है तो जितने भी आपके बाहर के तीत होंगे वो वर्क करेंगे, और अगर आपने उसको एक नंबर पे सेट किया है तो जो अंदर के तीत होंगे उस समय आपका timer वर्क करेगा। तो ये बहुत ही बेहतरीन सेटिंग है, तो इसके बारे में जानना आपको बहुत ज़रूरी है। तो ज़ीरो और जो एक नंबर है उसका यही काम है होता है। तो दोस्तों आपको जो ज़ीरो और एक नंबर है इसी तरह से आपको सेट करके रखना है। और आगे मैं आपको बताने वाला हूँ तीत की जो सेटिंग होती है वो कैसे करते हैं, तो पूरा वीडियो देखिए तभी आपको ये हर सेटिंग के बारे में मालूम होगा, तभी आप इस timer को सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा एक नंबर है वो देख सकते हो अंदर के साइड में तीत बना हुआ है, और जो ज़ीरो नंबर है वो बाहर के साइड में तीत बना हुआ है। और ऊपर जो स्विच है उसको आप सेट कर सकते हो। अगर आपने कभी लाइट को अगर सेट करके रखा है कि अगर आपने चार से पाँच बजे तक ऑन रखा है और आपको चाहिए कि चार से पाँच ऑफ रहे, तो आप यहाँ से आपको टाइम को सेट करने का ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप इसकी जो स्विच है इसको आप ज़ीरो से एक नंबर पे कर देंगे तो वो लाइट ऑटोमेटिक ऑन और ऑफ़ हो जाएगी और ऑफ़ और ऑन कर सकते हैं। यहाँ से आपको बिल्कुल भी इजी है। इससे इसके लिए ये सेटिंग बना रखा है कि आप अगर timer को चेंज करना है तो आप यहाँ से ज़ीरो और एक को एक और ज़ीरो पे चेंज कर देंगे तो आपकी जो सेटिंग है वो उल्टी हो जाएगी, यानी ऑन की जगह ऑफ़ हो जाएगी। तो इसके लिए ये सेटिंग बनी हुई है कि आप यहीं से बाहर से ही आपको timer को कुछ नहीं टच करना है, सिर्फ आपको यहाँ से ये स्विच को एडजस्ट कर सकते हैं कि जिस समय में हमारा ऑन होना था उस समय में हम ऑफ़ कर देंगे और जिस समय में हमें ऑफ़ करना है उस समय हम ऑन कर देंगे। तो यहाँ से आप ये सेटिंग चेंज कर सकते हैं। तो मैं आगे आपको बताने वाला हूँ इसको कैसे सेट करते हैं timer को। तो पूरा वीडियो देखिए, आपको अच्छे से समझ में आएगा कि किस तरह से timer को सेट किया जाता है। तो यहाँ पे फ्रेंड हम आगे आपको बताएंगे कि कैसे timer को सेट किया जाता है। तो देख सकते हो यहाँ पे हम आ गए हैं timer के पास और ये जो आप timer देख रहे हो इसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे एक त्रिकोण के जैसा बना हुआ है जहाँ पे आपको एरो दिख रहा है ब्लैक कलर का। ये जो होता है ये timer का मेन पॉइंट होता है, यानी जो हम टाइम को सेट करते हैं आपको इसी एरो पे लाके रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने timer को जब सेट किया है अगर आपने इस एरो को सही जगह पे नहीं रखा तो आपका जो timer है वो सही से वर्क नहीं करेगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। और मैं आपको बता दूं कि जितने भी अंदर साइड में रहेंगे उतने अंदर वो वर्क करेंगे और जितने भी बाहर रहेंगे वो ऑफ रहेंगे। लेकिन आप यहाँ पे जो मैंने पहले सेटिंग बताई है, जो आप देख सकते हो लेफ़्ट साइड में इन कॉर्नर में, वहाँ से आप जीरो और एक को अगर चेंज कर देंगे तो आपका अंदर का ऑन हो जाएगा और बाहर का ऑफ हो जाएगा। लेकिन अगर आप एक पे कर देते हैं तो आपका अंदर का ऑन हो जाएगा और जीरो से बाहर का ऑन हो जाएगा। यानी वहाँ से आप सेटिंग चेंज करके अंदर का ऑन और बाहर का ऑफ या बाहर का ऑन अंदर का ऑफ कर सकते हैं। आपको कुछ अंदर सेटिंग करने का ज़रूरत नहीं है। और इसका जो timer है फ्रेंड, कभी भी आपको टाइम को timer को रोटेट करना है तो जिस साइड में घड़ी चलता है उसी साइड में आपको timer को रोटेट करना है, नहीं तो आपके जो timer है, जो इसके गियर्स होते हैं वो टूट जाएंगे। तो आपको timer को उसी पे घुमाना है और ये जो एरो आपको दिख रहा है त्रिकोण वाला, इसको आपको उस timer पे सेट कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा घड़ी के जैसा पूरा बना हुआ है, एक दो तीन चार पाँच, पूरा 24 आवर्स का ये timer है। और इसमें एक चीज़ आपको मैं और बता दूं कि हर एक जो तीथ होता है एक घंटे में चार तीथ होते हैं, यानी एक तीथ हमारा पंद्रह मिनट का होता है। तो आप कभी भी timer को सेट करेंगे तो पंद्रह पंद्रह मिनट के चार तीथ होते हैं, यानी एक घंटे के चार तीथ होते हैं। वो हिसाब से आप इस timer को सेट और चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बताया कि timer की जो सेटिंगें होती हैं कैसे करनी होती है उनको, और मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ कि इस timer को सेट कैसे किया जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि टाइम को कभी भी सेट करना है, रोटेट करना है, तो आपको घड़ी जैसे चलती है उस साइड में आपको करना है, यानी लेफ़्ट साइड से राइट साइड में घुमाना है और राउंड में ये घूमता है। और आपको देख सकते हो जो ये त्रिकोण का जो निशान है वो टाइम अभी देख सकते हो यहाँ पे।
साढ़े सात बजे के टाइम पे, यानी जो हमारा आठ बज रहा है उस टाइम पे ये सेट है। तो आपको जिस टाइम पे आपको timer को सेट करना है, ऑन करना है, वहाँ के जो पॉइंट होते हैं, तीत होते हैं, उनको दबा के नीचे रखना है और जितने घंटे तक आप दबा के रखना है आप उसको नीचे दबा दीजिए। और बाकी आपको जो प्रेजेंट टाइम में जो टाइम हो रहा है उस समय आपको ये जो एरो बना हुआ है तीर का, जो जो ये त्रिकोण का जो निशान है, उसको आपको जैसे मान लीजिए आपका दस बज रहा है और आपको लाइट स्टार्ट करना है बारह बजे, तो इस timer को आपको दस बजे, यानी दस बजे ये जो तीर का निशान है ये त्रिकोण का, इसको आपको दस पे रखना है और आपको बारह बजे लाइट ऑन करना है तो बारह बजे से जितने भी जितने बजे तक आपको ऑन रखना है लाइट, उतने बजे तक आपको तीत को अंदर दबा के रखना है, यानी नीचे दबा के रखना है। इस तरह से ये जो लाइट है आपका वर्क करता है। अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को ज़रूर फॉलो करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें ताकि सभी को ये पता चले कि जो timer होता है उसकी सेटिंग कैसे की जाती है, ताकि सब लोग इस वीडियो से जान सकें कि timer को कैसे सेट किया जाता है। Thank you for watching.